धन्यवाद आदरणीय डॉक्टर सत्यपाल जी। भारत के वैभव से ओतप्रोत आपके संबोधन के लिए हार्दिक धन्यवाद। अब मैं Kerala के माननीय राज्यपाल आदरणीय श्री Arif Mohammad Khan जी से अनुरोध करती हूँ कि वे जनसमूह को अपने विचारों से संबोधित करें। माननीय राज्यपाल श्री Arif Mohammad Khan जी।
माननीय सरसंघचालक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ श्री मोहन भागवत जी, माननीय संसद सदस्य डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी, माननीय ओम प्रकाश पांडे जी, जिन्होंने जो इस पुस्तक के जिसका विमोचन हुआ है उसके लेखक हैं, माननीय अध्यक्ष एन.बी.टी. श्री गोविंद प्रसाद शर्मा जी, एन.बी.टी. निदेशक युवा हैं और नाम भी युवराज मलिक है। हमारे यूजीसी के चेयरमैन डॉक्टर डीपी सिंह हैं, हमारे उस्ताद डॉक्टर राजपूत हैं यहाँ पर, बहुत सीखा है उनसे। ये डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी कह रहे थे, ये विषय तो मेरे ख्याल से अगर श्रृंखला हो बोलने की तो उसमें भी कवर करना मुश्किल, तो इसमें क्या बोला जाए। आपकी किताब मुझे 2-3 दिन पहले मिली और जो थोड़ा सा देख पाया, चूंकि इस बीच में कल भी 3 कार्यक्रम थे, जो थोड़ा सा देख पाया, तो बुनियादी तौर पे जैसा अभी आखिर में डॉक्टर साहब ने कहा, सतपाल जी ने, कि ये सजा के रखने की किताब नहीं है, बल्कि इसको इंटरनलाइज करना, समझना, महसूस करना, उसकी ज़रूरत है। तो इससे शब्द भी प्रयोग किया गया कि भारतीय संस्कृति की श्रेष्ठता। तो मुझे एक छोटी सी घटना जो मेरे साथ हुई वो याद आ गई। 1990 में पहली बार, पहले भी उन्होंने बहुत कोशिशें की थी, लेकिन 1990 में तत्कालीन पाकिस्तानी प्रधानमंत्री श्रीमती बेनज़ीर भुट्टो, उन्होंने OIC organisation of Islamic countries में कश्मीर के ऊपर जो रेजोल्यूशन दिया, पहली बार ऐसा हुआ कि जहां सदस्य देशों में खुद, मुझे ज़रा समय बता दीजिएगा, हाँ आप सदस्य देशों में नहीं, पानी नहीं, समय आप पॉइंट आउट कर दीजिएगा, 10 मिनट। तो वो खुद प्रधानमंत्री हर सदस्य देश में गई और उसको हमारे अखबारों ने भी मेजर ऑफेंसिव के तौर पे माना। भारत सरकार की तरफ से ये जिम्मेदारी मुझे दी गई कि मैं सदस्य देशों में जाऊं और अपना पक्ष प्रस्तुत करूं। जिस दिन मुझे इंडोनेशिया जाना था तो मुझे ये मालूम था कि इंडोनेशिया में हमारे पहले राजदूत मोहम्मद यूनुस साहब, जो बाद को ट्रेड फेयर अथॉरिटी के चेयरमैन हुए, वो थे। तो मैंने उनको फ़ोन किया, मैं क्या मैं आपके पास आना चाहता हूँ, मैं पहली बार इंडोनेशिया जा रहा था। तो मैंने कहा थोड़ा सा एक ऐसे आदमी से समझने की कोशिश करूँगा जिन्होंने कई वर्ष बिताए हैं वहाँ। तो बहुत देर उन्होंने मुझे चीज़ें समझाई, किस तरह लोग उनके वहाँ पे विचार आचार वो सब बताया। लेकिन एक ऐसी उन्होंने खूबसूरत बात बताई जिसको कभी भूला ही नहीं जा सकता। उन्होंने कहा कि सुकार्नो चूँकि, राष्ट्रपति सुकार्नो चूँकि ये समझते थे कि मुझे पंडित जवाहरलाल नेहरू तत्कालीन प्रधानमंत्री ने, जैसे वो मुझे उनके लगभग परिवार का सदस्य मानते थे और मुझे यहाँ भेजा, तो वो अक्सर ऐसा होता था कि अपनी राजनीतिक जनसभाओं में मुझे साथ लेके चले जाते थे। वहाँ कहते थे कि ये जो भारत का राजदूत है, ये जो उनकी अंडरस्टैंडिंग थी उसको कहते थे। तो उन्होंने कहा कि मैं बहुत दफ़ा सुनता था उनको कि उनकी, वो तो भाषा इंडोनेशिया में बोलते थे, यूनुस खान नहीं समझते थे, वो कहते कि भीम अर्जुन, भीम अर्जुन, ये वो कहते थे अपनी अपनी अपने भाषा में। तो बोले एक दिन मैंने कई बार मैं सुन चुका था, तो एक दिन मैंने उनसे पूछा कि आप भीम अर्जुन क्या कहते हैं? बोले तुम इंडियन एम्बेसडर हो, तुम्हें मालूम नहीं भीम अर्जुन? बोले आप are you referring to the Mahabharat character? मैं जानता हूँ। तो आप कहते क्या हैं आप, ये मैं जानना चाहता हूँ।
बिल्कुल आदमी हिल जाए जो जुमला कहा है सुकार्नो ने। सुकार्नो ने कहा, मैं इनको ये कहता हूं कि 200 साल के कॉलोनियल रूल, 200 साल की गुलामी के नतीजे में तुम्हारा आत्मविश्वास और तुम्हारी जो एक अपने अंदर जो एक गर्व का भी अभिमान का भाव होना चाहिए, वो तुम्हारा खत्म हो गया और तुम ये भूल गए हो कि तुम भीम और अर्जुन की औलाद हो। तुम भीम और अर्जुन की औलाद हो। तुम जिनकी औलाद हो वो महावीर थे। बोले मैं इनको वो बताता हूं। लेकिन अगर हम गौर करें, चूंकि यहां तो वो लोग हैं जिनका संबंध यूनिवर्सिटी से भी, वो अध्यापन के कार्य में, दुनिया में कहीं भी जब मनोबल, दुनिया में सभी जगह मतलब एक थोड़ा सा चक्रव्यूह तो है ही, ऊंचा जाता है नीचा आता है। तो जब उस परिस्थिति से निकलने में जहां मनोबल टूट गया हो, जहां आत्मविश्वास खत्म हो गया हो, जिसका भी डॉक्टर साहब जिक्र कर रहे थे, तो एक भी मिसाल आपको ऐसी नहीं मिलेगी कि उन लोगों ने जिन्होंने उस चक्रव्यूह से बाहर निकालने की कोशिश की, आत्मसम्मान वापस लाने की कोशिश की, विश्वास पैदा करने की कोशिश की, उन्होंने हमेशा अपनी सांस्कृतिक विरासत का सहारा लिया है और उसी के आधार पर पुनर्जागरण, पुनर्जीवन आया है किसी भी समाज में। ये संस्कृति का महत्व। अब ये इतना लंबा विषय कि इतने कम समय में बहुत तो नहीं बोला जा सकता, मगर मैं भारतीय ज्ञान परंपरा के बारे में जरूर दो चार बातें कहूंगा, क्योंकि हम अक्सर बात करते हैं। और जैसे विश्व गुरु का शब्द जो डॉक्टर साहब ने कहा, हाँ मैंने डॉक्टर साहब से पूछा था एक बार, तो मैं इसको इस तरह देखता हूँ कि मैं मानिए आप स्वामी विवेकानंद जी को पढ़िए तो कहते हैं जीवन का उद्देश्य ही ज्ञान प्राप्ति है, सारे जीवन लगे रहिए इसी में, अपनी जीविका कमाइए लेकिन कुछ वक्त निकालिए केवल ज्ञान अर्जित करने के लिए। और जिस दिन ये मुझे महसूस होने लगेगा कि मुझे पास बहुत ज्ञान है और मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं, वो ही मेरा वो अब बस समझिए कि बौद्धिक रूप से तो आखिरी दिन है जिस दिन मैं ये समझ लूं। और हमारे सारे ग्रंथों में नहीं ज्ञानीन सदृशम पवित्र मही विद्यते, ज्ञान जैसा प्योरीफाई करने वाली कोई चीज दुनिया में है ही नहीं। शुद्धिकरण करने के लिए कोई दूसरी चीज है ही नहीं। अब इस ज्ञान में भी ध्यान रखिएगा कि ज्ञान, यह सारे ज्ञान है, लेकिन ज्ञान में भी कुछ उसकी कैटेगरीज भी। और मैं ये मानता हूं कि वो जो कैटेगरी है जिसे हम कहते हैं ना कि ये Sanatan, Sanatan का मतलब कि ये दुनिया की सबसे पुरानी संस्कृति है। जितनी संस्कृति हमारी पुरानी उतनी यूनान की संस्कृति भी उतनी पुरानी, मिस्र की संस्कृति भी उतनी पुरानी है, हो सकता है थोड़ी और ज्यादा ही हो, लेकिन यूनान, ग्रीस लगभग जितना आज उनका भौगोलिक क्षेत्र है उतना ही था, मिस्र का लगभग उतना ही था, और भारत का भी लगभग उतना ही है, थोड़ा कम हुआ है। लेकिन आज जो मिस्र में सभ्यता है और आज जो ग्रीस में सभ्यता है, उसका उनकी पुरातन संस्कृति से कोई संबंध नहीं। वो केवल विशेषज्ञों के अध्ययन का विषय है। भारत के जो मूलभूत सिद्धांत हैं, युग धर्म के अनुसार चीजें बदलती हैं। ये नहीं मैं आपसे कह रहा हूं कि हम गुजरे हुए वक्त में जिए, नहीं, युग धर्म के अनुसार बदलती हैं चीजें। लेकिन जो बुनियादी सिद्धांत हैं, बुनियादी आदर्श हैं, बुनियादी मूल्य हैं, वो आज भी जीवंत हैं। अब सवाल ये है, मैं देख रहा था शायद अभी दो एक दिन पहले माननीय मोहन जी ने कहीं बोला का कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। इकबाल ने सिर्फ सवाल उठा, एक तथ्य के बारे में बताया है और सवाल की सूरत में बताया, लेकिन जवाब क्या है, वो बात है क्या, वो नहीं बताया। मेरे ख्याल से हमारी सबकी सामूहिक दायित्व है कि हम उस चीज को जानने की कोशिश करें। मेरा निश्चित मत है कि दुनिया की जितनी संस्कृतियां वो परिभाषित होती थी, या तो भाषा से या वर्ण से, कौन नस्ल के लोग हैं। और फिर थोड़ा बात समय आया जहां धर्म का मतलब रिलीजन नहीं है, लेकिन यहां मैं उसी सेंस में इस्तेमाल कर रहा हूं जो उसका असल अर्थ नहीं है, जिसमें आमतौर से हम सब उसको समझने लगे, या धार्मिक आस्था के आधार पर। तो अगर आप वर्ण के आधार पर संस्कृति को परिभाषित करेंगे तो जो दूसरी नस्लों के लोग हैं वो बाहर हो गए। अगर आप भाषा के आधार पर करेंगे तो जो मुझसे भिन्न भाषा बोलता है वो बाहर हो गया। अगर धार्मिक आस्था के आधार पर मैं परिभाषित करूंगा तो जो दूसरे धर्म